कक्षाची की हिंदी की पाठे पुस्तक बाल राम कथा बारह पाठों की इस पुस्तक का अप्रस्तु थे सात्वा पाठ सोनी का हिरन प्रिष्ठ एक्तालीज राम को कोटी से निकलते देख कर माया भी हिरन कुलाचे भणने लगा राम को बहुत छकाया जाडियों में लुकता छिपता भागता वह राम को कोटी से बहुत दूर ले गया राम जब भी उसे पकड़ने का प्रयास करते वह भाग कर और दूर चला जाता हिरन चालाग था वह इतनी दूर कभी नहीं जाता था कि पहुँच से बाहर लगे राम के सारे प्रयास विफल हुए वे हिरन को पकड़ नहीं पाए उन्होंने उसे जीवित पकड़ने का विचार त्याग दिया धनुश उठाया, निशाना साधा और एक बान उस पर छोड़ दिया बान लगते ही हिरन गिर पड़ा धर्ती पर गिरते ही मारीच अपने असली रूप में आ गया मारीच ने माया से केवल अपना रूप नहीं बदला था आवाज भी बदल ली थी अपनी आवाज राम जैसी बना ली थी धर्ती पर पड़े हुए वह जोड़ से चिल लाया हा सीते, हा लक्षमन ध्वनी ऐसी थी जैसे बान राम को लगा हो वह सहायता के लिए पुकार रहे हुँ बान का प्रहार गहरा था मारीच उसे अधिक देर तक सहन नहीं कर पाया वह छट पटाता रहा जल्दी ही उसके प्रान पखेरू उड़ गए रामन एक विशाल व्रिख्ष के पीछे खड़ा था वह प्रसन्य था उसकी चाल सफल हो गई थी मारीच ने अपनी भूमी का अच्छी तरह निभाई थी अब तक सब कुछ वैसा ही हुआ जैसा उसने सोचा था उसे राक्षस अगंपन की बात याद आई सीता का हरण हो तो राम के प्रान निकल जाएंगे वह निशक्त हो जाएंगे वह अगली चरण की तयारी में जुट गया मारीच की पुकार राम ने सुनी वह पासी थे उन्ही समझने में देर नहीं लगी की पुकार की मंशा क्या है मायावी मारीच की पूरी चाल उनके सामने खुल गई हेरन जान बूज कर भागता रहा उन्हें कुटिया से दूर ले जाने के लिए वह शडियंत्र का अगला चरण विफल करना चाहते थे उनकी चाल में तेजी आ गई थी ताकि कुटिया पहुँच सकें प्रिष्ट बयालीज यहाँ पर एक चित्र दिया गया है इसमें राम, रावन, मारीच और हिरन दिखाए गए हैं प्रिष्ट तेंटालीज वह मायावी पुकार सीता और लक्षमन ने भी सुनी लक्षमन उसका रहस्य ततकाल समझ गए राम की तरह उन्होंने बान चढ़ा कर धनुष द्रढ़ता से पकड़ लिया चोकसी बढ़ा दी वे राक्षसों की अगली चाल का सामना करने के लिए तयार थे साथ ही राम का आदेश उन्हीं याद था उनके लोटने तक सीता की रक्षा लक्षमन की ओर से इसमें चूक की कोई संभावना ही नहीं थी सीता वह आवाज सुनकर विजलित हो गई घबरा गई दोड़ कर कुठिया के द्वार पर आई उन्होंने लक्षमन से कहा तुम जल्दी जो जिस दिशा से आवाज आई है उसी ओर तुम्हारे भाई किसी कठिन संकट में फस गए है उन्होंने सहायता के लिए पुकारा है उनकी ऐसी कातर आवाज मैंने कभी नहीं सुनी जाओ लक्षमन जल्दी आप चिंताना करें माते लक्षमन ने सीता को आश्वस्त करते हुए कहा राम संकट में नहीं है होगी नहीं सकते उनका कोई कुछ नहीं बिगाड सकता हमने जो आवाज सुनी वह बनावटी है माया भी राक्षसों की चाल है मुझे कुटिया से दूर ले जाने के लिए आप निश्चिंत रहें भाई राम जल्दी ही आते होंगे सीता क्रोध से उबल पड़ी लक्षमन का इस घड़ी में इतना शांत होना उन्हें समझ में नहीं आया राम की आवा सुनकर भी वे यहीं खड़े रहे सहायता के लिए नहीं गए सीता को इसके पीछे शड़ेंत्र दिखाए दिया लक्षमन की चाल लगा कि लक्षमन राम का भला नहीं चाहते उनके हितैशी नहीं है चाहते हैं कि राम ना रहें मारे जाएं ताकि राजपाट उनका हो जाए उनके रास्ते का कांटा निकल जाए तुम्हारा मन पवित्र नहीं है कलुशित है, पाप है उसमें मैं समझ सकती हूँ कि तुम अपने भाई की सहायता के लिए क्यों नहीं जा रहे हो सीता ने यहां तक कह दिया कि कहीं वे भरत के गुप्तचर तो नहीं है सीता की बातों से लक्षमन को गहरा आभात पहुँचा उनका हिर्दे छलनी हो गया पर उन्होंने पलट कर उत्तर नहीं दिया सैयम बनाए रखा सिर जुका कर सबचुप चाप सुन लिया वे सीता की पीरा समझ पा रहे थे केवल इतना बोले हे देवी यह है राक्षसों का छल है खर दूशन के मारे जाने के बाद वे बौकला गए हैं किसी तरह हमसे बदला लेना चाहते हैं आप उनकी चाल में ना आएं वे कुछ भी कर सकते हैं मुझ पर विश्वास करें राम को कुछ नहीं होगा प्रिष्ट चवालीस यहां पर एक चित्र दिया गया है इस चित्र में रावन राम का अपरहन करके लिजा रहा है यह दिखाया गया है प्रिष्ट पैंतालीस सीता का क्रोध और बढ़ गया क्रोध में आँखों से आसु बहने लगे यह भी लग रहा था कि कहीं लक्षमन की बात सहीं न हो यह डर था कि राम से बिच्छू न हो उन्होंने कहा राम से बिच्छूड कर मैं नहीं रह सकती मैं जान दे दूँगी यह लक्षमन तुम उन्हें लेकर आओ लक्षमन राम के लिए राम की आज्या का उलंगन कर रहे थे उन्होंने सीता को प्रणाम किया और राम की खोज में निकल पड़े लक्षमन के जाते ही रावन आप पहुचा तपस्वियों जैसा जटा जूट वैसे ही वरस्त्र सीता ने साधू समझ कर उसका स्वागत किया रावन ने सीता के स्वरूप, संसकार और साहस के प्रशंसा की उसने सीता का परिचय प्राप्त करने के बाद कहा सुमुखी, मैं रावन हूँ राक्षसों का राजा लंका दीपती मेरा नाम लेने पर लोग थर-थरा उठते है लेकिन तुम सुन्दरी हो सबसे अलग हो तुम्हारे लिए मैं स्वयम चल कर आया हूँ मेरे साथ चलो सोने की लंका में रहू मेरी रानी बन कर सीता क्रोधितो उठी कहा मैं प्राण त्याग दूँगी लेकिन तुम्हारे साथ नहीं जाओंगी मैं राम की पत्नी हूँ वे महा बल्चाली है तुम्हें उनकी शक्ती का अनुमान नहीं है तुम चले जाओ नहीं तो तुम्हारा सर्वनाश हो जाएगा रामान ने सीता की बात अनसुनी कर दी खीच कर उन्हें रत में बैठा लिया सीता प्रयास करती रहीं पर रावन के चंगुल से मुक्त नहीं हो सकीं सुमयम को असहाय पाकरवे विलाप करने लगें हा राम हा लक्षमन पुकारती रहें रावन का रत लंका की ओर उड़ चला मार्ग में वे पशूओं, पक्षियों, परवतों, नदियों से कहती जा रही थी कि कोई उनके राम को बता दे, रावन ने उनका हरन कर लिया है गिद्ध राज जटाईव ने सीता का विलाप सुना उसने उची उडान भरी रावन के रत पर हमला कर दिया व्रिद्ध गिद्ध राज ने रत क्षत विक्षत कर दिया रावन को घायल कर डाला क्रोध में रावन ने जटाईव के पंक काट दिये जटाईव अब उड़ नहीं सकता था वैसीधे धर्ती पर आगिरा रावन का रत तूट गया था उडान नहीं भर सकता था उसने ततकाल सीता को अपनी बाहों में दवाया और दक्षिन दिशा की ओर उड़ने लगा सीता को लगा कि अब संभवतह कोई उनकी साहयता नहीं कर पाएगा उनका बचाव केवल एक ही था राम को किसी तरह समचार मिल जाए प्रिष्ट 46 उन्होंने अपने आभूशन उतार कर फेंकना प्रारंब कर दिया आभूशन वानरों ने उठा लिये उन्हें आशा थी कि वानरों के पास ये आभूशन देखकर राम समझ जाएंगे उन्हें पता चल जाएगा कि सीता किस मार्ग से गई है रामण ने सीता को आभूशन फेकने से नहीं रोका उसे लगा कि सीता शोक में ऐसा कर रही है कुछ ही समय में रामण लंका पहुँच गया वह अपने धन वैभव से सीता को प्रभाविक करना चाहता था उन्हें लेकर वह सीधा अपने अंतापुर में गया राक्षसियों को सीता की निगरानी करते रहने को कहा और बाहर निकल गया थोड़ी देर में वह फिर लोटा सीता को घूरते हुए उसने कहा सुन्दरी मैं तुम्हें एक वर्ष का समय देता हूँ निर्ने तुम्हें करना है मेरी रानी बनकर लंका में राज करोगी या विलाप करते हुए जीवन बिताओगी सीता बार बार रामन को धिक्कारती रही रामका गुणगान करती रही रामन को क्रोध आ गया तुम्हारा राम यहां कभी नहीं पहुँच सकता तुम्हें कोई नहीं बचा सकता तुम्हारी रक्षा केवल मैं कर सकता हूँ मुझे सुईकार करो और लंका में सुख से रहो पापी रामन राम तुझे अपनी द्रिष्टी से जलाकर राख कर सकते हैं उनकी शक्ती देवता भी सुईकार करते हैं मैं उस राम की पत्नी हूँ जिसके तेज और पराकरम के आगे कोई नहीं ठहर सकता तेरा सारा वैभव मेरे लिए अर्थ हीन है तुने पाप किया है राम के हाथों तेरा अंत निश्चित है राम की इतनी प्रशंसा सुनकर रामन कुछ चिंतित हो गया उसने सोचा घर दूशन को माने वाला अवश्य शक्ती चाली होगा उसने तत्काल अपने आठ सबसे बलिष्ट राक्षसों को बुलाया कहा तुम लोग पंचवड़ी जाओ राम और लक्षमन वही रहते हैं उनका एक-एक समचार मुझे मिलना चाहिए दोनों पर निगरानी रखो मौका मिलते ही उन्हें मार डालो उधर सीता को पाने के लिए रामण ने अपनी योजना बदली उन्हें अंतापुर से निकाल कर अशोक वाटिका में बंदी बना दिया गया पहरा कड़ा कर दिया गया राक्षसों राक्षसियों को स्पष्ट निर्देश थे सीता को किसी तरह का शारिरिक कष्ट ना हो इसके मन को दुख महचाओ अब मानित करो लेकिन सीता को कोई हाथ ना लगाए प्रिष्ट 47 रावण ने सब कुछ किया पर सीता का मन नहीं बदला वे बार बार राम का नाम लेती थी शेरों के बीच हिरने की तरह बैटी रहती थी डरी सहमी रो रो कर दिन काट रही थी सोने के हिरन ने उन्हें सोने की लंका में पहुचा दिया था यहां से उन्हें राम ही बचा सकते थे हुआ पर्ण